तो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं Piyush Modi, founder of Modheshwari creation private limited, life changing workshop में आठवें दिन में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम सीखने वाले हैं अनलॉक your time, यानी कि हम अपने टाइम को कैसे अनलॉक पर कर पाए, यानी कि हमारे पास जो 20 आवर्स होते हैं उसको हम 48 आवर्स, यानी कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा कैसे बढ़ा पाए। लेकिन शुरू करने से पहले यस्टरडे भी यानी कि कल भी मैंने बताया था कि थर्टी फर्स्ट मई को डॉक्टर विवेक बिंद्रा जी आ, विश्व का सबसे बड़ा सेल्स के पर वेबिनार करने जा रहा है, तो उसको अभी तक आपने रजिस्टर नहीं किया है तो उसको रजिस्टर कर दीजिएगा, बिल्कुल फ्री है और उसका लिंक जो है वो मेरे इसके डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दूसरी बात, शॉर्ट टाइम में हम अपना एक सीरीज यूट्यूब पर चालू करने वाले हैं और जिसका नाम है मीट द कॉमन मैन, यानी कि जितनी भी बातें हमने यहाँ पे बताई है या बताने जा रहे हैं उसके रिगार्डिंग, यानी कि जिन जिन लोगों ने अपनी लाइफ में सक्सेस पाया है और वो भी हमारे बीच के रहने वाले, यानी कि एक कॉमन मैन जब एक ऊंचाई पर अपने गोल यानी अपने सक्सेस को छूता है या उसका अपने गोल को अचीव करता है तो उन उन्होंने अपनी जर्नी कैसे अचीव की, तो उसके बारे में ही हमारा एक सीरीज़ आ रहा है। वो सीरीज़ यूट्यूब पर आ रहा है, शॉर्ट टाइम में आने वाला है। तो अभी तक आपने यदि हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करके उसको रिमाइंडर में यानी कि बेल आइकन पर उसको टिक करके रखेगा कि जब भी हमारा सीरीज़ वो लॉन्च होगा तो आपको मैसेज मिल जाए, यानी कि उसका यूट्यूब का लिंक भी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यानी कि शॉर्ट टाइम में हम मीट द कॉमन मैन करके अपना वेब सीरीज़ हम लॉन्च करने जा रहे हैं, यानी कि ओपन करने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वर्कशॉप। हमने कल देख लिया कि हम कैसे अपने गोल, कैसे अपने ड्रीम को बना सकते हैं और उसको कंपलसरी लिखना ज़रूरी है और उसको लिख के अपनी आदतों को बदल के, यानी कि हमारी आदत को चेंज करके जो भी नेसेसरी है, यानी कि उसमें जो जो हमारी ज़रूरतें हैं उसके हिसाब से हम आगे बढ़ते बढ़ते हमारे गोल या ड्रीम को हम अचीव कर सकते हैं। तो ये तो बेसिक हो गया, ये सिंपल हो गया कि हमें सबसे पहले यदि कुछ करना है, यदि हमारे गोल अचीव करने हैं तो हमें अपना ड्रीम देखना पड़ेगा और उसको लिखना पड़ेगा और उस पर काम करना पड़ेगा। लेकिन जब हमने उसका डिक्लेरेशन बताया थे हम गोल कैसे लिख सकते हैं, तो उसका स्मार्ट गोल होना चाहिए, स्पेसिफाई होना चाहिए, मेजरेबल होना चाहिए, अचीवेबल अचीवेबल होना चाहिए, रियलिस्टिक होना चाहिए और लास्ट में था टाइम बाउंडिंग होना चाहिए, यानी कि हम कुछ भी गोल या ड्रीम डिसाइड करते हैं तो उसको हमके टाइम फ्रेम फ्रेम देना पड़ता है, यानी कि इतने टाइम में मैं मेरा गोल अचीव करूंगा। यानी कि मुझे मर्सिडीज चाहिए तो मैं एक साल में, दो साल में उसको अचीव करूंगा। मुझे अपना बिजनेस डेवलप करना है तो मैं इतने साल में करूंगा। मुझे यदि ज़्यादा पैसे कमाने हैं, यदि मैं अभी दस हज़ार महीने कमा रहा हूँ, मुझे एक लाख कमाने हैं तो मैं अगले साल में एक लाख महीने कमा पाऊँगा। यानी कि हमारे जो भी गोल होता है उसको हम टाइम फ्रेम देना पड़ता है। यानी कि जब टाइम फ्रेम बनता है, या, यानी कि जब हम उसको टाइम में कन्वर्ट करते हैं, हम उसको टाइम में बाउंड करते हैं, उसको बांधते हैं, तो फिर हमारे लिए एक लिमिटेशन बन जाता है कि उतने टाइम में हमें ये अचीव करना है और उसके हिसाब से हम अपना टाइम मैनेज करते हैं। तो क्या इंपॉर्टेंट हुआ कि हमें अपना टाइम मैनेज करना है, यानी कि अब बात हम करने वाले हैं कि हमारे टाइम को हम कैसे मैनेज करें। जनरल सी बात है कि हमारे पास ओनली एंड ओनली 24 आवर्स है और जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं और जितने भी अनसक्सेसफुल लोग हैं तो दोनों के पास 24 आवर्स ही है, यानी कि दोनों के दोनों ही, यानी कि जो सक्सेसफुल हुए वो भी 24 आवर्स को ही यूज़ करके वो सक्सेसफुल हुए हैं और अनसक्सेसफुल लोग हैं वही लोग ये 24 आवर्स को वेस्ट करके अनसक्सेसफुल हुए हैं। सिंपल सी बात है दोस्तों। यानी कि यदि हमें सक्सेस होना है तो हमारे पास जो 24 आवर्स है उसको यूटिलाइज करना सीखना पड़ेगा। काफ़ी सेमिनार में क्या, क्योंकि मेरा ये टाइम मैनेजमेंट का जो टॉपिक है बहुत ही फेवरेट है और बहुत ही ज़्यादा स्कूल में, कॉलेज में या मेरे ग्रुप में मैं लेता हूँ और काफ़ी लोग मुझसे इसके बारे में पूछते भी हैं कि यदि मुझे अपना टाइम मैनेज करना है तो मुझे उसका शेड्यूल कैसे बनाना है, उसको हम कैसे मैनेज करें, उसको कम्प्लीटली हम बना के देते हैं। तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो उसमें ये क्वेश्चंस कॉमन रहता है कि मेरे पास टाइम की कमी, यानी कि मेरे पास टाइम नहीं है, यानी कि जो 24 फोर आवर मिल रहा है वो बहुत ही कम है, उसमें हमें टाइम ही नहीं मिलता, हम उसको एडजस्ट नहीं कर पाते हैं। तो यही जवाब मैं बार बार एक ही जवाब जो मैं आज देने वाला हूँ कि यदि 24 आवर्स में आप कुछ नहीं कर सकते तो इसकी वजह आपको 26 आवर मिल जाए या 30 आवर्स भी मिल जाए या 50 आवर्स भी मिल जाए तो आप कुछ नहीं कर सकते। यानी कि सबके पास यदि सक्सेसफुल लोगों ने 24 आवर्स में ही अपनी दुनिया जीती है, अपने गोल अचीव किए हैं, तो आपको भी वही करना है या आप भी कर सकते हैं। सिर्फ इतना सीखना है कि उस टाइम को हम कैसे मैनेज करते हैं, उस टाइम का एक एक मिनट हम कैसे यूटिलाइज करते हैं, उसको हमें देखना है कि हम इस टाइम में हमारा काम कैसे करते हैं, हम हमारा कितना टाइम वेस्ट करते हैं।
जब हमें ये पता चल जाएगा कि हमारा टाइम कहाँ पे वेस्ट होता है तो हम इजीली उसको अचीव कर पाएंगे। यानी कि उसके लिए एक ही चीज़ करनी है कि हमारी जितनी भी आदतें हैं उसको चेंज करनी है। यानी कि सबसे पहली जो हमारी हैबिट है, यानी कि सेव टाइम, यानी, यानी कि हमें टाइम मैनेजमेंट पर काम करना है। और जब हम उस पर काम करते करते काम करते करते जब हम टाइम मैनेजमेंट पे यानी कि उसको सेव करेंगे, उसको बचाएंगे हमारे टाइम, तो इजीली हम उस पर काम करेंगे और हमारा गोल इजीली अचीव कर पाएंगे। लॉकडाउन में भी जब काफ़ी सारे ऐसे आ, मैंने ऑब्जर्वेशन किए थे कि लोग कह रहे थे कि लॉकडाउन में यानी कि एक दो महीना जो है बंद रहा, चालीस दिन या पचास दिन जो भी बंद रहा, तो उसमें हमारा काफ़ी सारा लॉस हुआ है। यदि इस ये लॉकडाउन नहीं हुआ होता तो हम काफ़ी कुछ कर पाते। यानी कि आपने अपने लाइफ के यानी कि तीस साल, चालीस साल, पचास साल, यानी कि जितने भी साल आपने गंवाए हैं अभी तक, उसमें यदि आप कुछ अचीव नहीं कर पाए हैं तो सिर्फ ये एक दो महीने में ऐसा तो क्या आप तीर मारने वाले थे या क्या उखाड़ने वाले थे। तो सबसे पहले हमें अपनी आदतें चेंज करनी होगी। और हमारी आदतें क्या है कि कंप्लेन करना, जो भी हमने कल बताया था, यानी कि हम ज़्यादातर हमारी कंप्लेन करते हैं और दूसरी चीज़ें हम बहाने बनाते हैं। कंप्लेन ये होती है कि हमें टाइम नहीं मिलता या ये कुछ होता है, यानी कि काफ़ी सारे हमारे कंप्लेंट्स होती है कि हमें ये करना था लेकिन उसने ये किया, उसने वो किया। और दूसरा बहाना ये होता है <coughs> कि, कि करना था लेकिन मुझ मुझे कहीं शादी में जाना था, यानी कि मुझे कहीं पहुंचना था लेकिन सुबह पानी नहीं आया था, मुझे रास्ते में ट्रैफिक मिल गया था, ये वो, ये काफ़ी सारे एक्सक्यूजेस, काफ़ी सारे बहाने हमारी लाइफ में हम बनाते रहते हैं। और उसी बहाने बना के बना के हम हम बहाने बनाने की आदत हमारी बन जाती है, कंप्लेन करने की आदत हमारी बन जाती है, तो फिर हम टाइम को मैनेज नहीं कर पाते हैं। तो हमें एक ही चीज़ करनी है कि इन सबको ओवरकम करके, इन सब का उल्टा करके, यानी कि कंप्लेन नहीं करके, बहाने नहीं बना करके हमारी नई आदत को डेवलप करना है, तभी हम टाइम को मैनेज कर पाएंगे। दूसरा चीज़ कंपलसरी है, टाइम मैनेज करना है तो हमें हमारे वर्क एथिक्स फॉलो करने पड़ेंगे। एक टेस्ट सीरीज चल रहा था और उसमें ऐसी सिचुएशन थी कि भारत को ड्रॉ में कन्वर्ट करने के लिए उस मैच को कम से कम 100 रन के आसपास बनाने थे। उसके सारे टॉप प्लेयर आउट हो चुके थे। अब बारी विराट कोहली के पास थी, यानी कि उसके पर सारी मैच का जिम्मेदारी थी और उसको कैसे भी करके उस मैच को ड्रॉ करना था।
उस दिन उसने कुछ रन बना के, यानी कि अगले दिन के लिए, यानी कि वो टाइम फिनिश हुआ तो वो पेवेलियन में वापस आ गए। उसी रात को उसको मैसेज मिला कि उसके पिताजी का देहांत हो चुका है। अब सारी टीम एक ऐसी सिचुएशन में थी कि अब ऐसी सिचुएशन क्रिएट हुई थी जहाँ पे एक तरफ ऐसा था कि विराट कोहली को घर भी जाना पड़ेगा और दूसरी तरफ उसके पास एक यहाँ पे ऐसी अपॉर्चुनिटी थी कि जिसको उसको भारत को विन भी करना था, यानी कि उसको एक संकट से बाहर निकालना था। उसको सारे प्लेयर्स ने ये तैयारी कर दी थी, मैनेजमेंट में भी ये तैयारी कर ली थी विराट कोहली को घर जाने के लिए, क्योंकि सिचुएशन ही ऐसी थी। लेकिन दूसरे दिन सुबह जब पिच पर देखा तो विराट कोहली खेल रहे थे। उसने भारत को इस संकट से बाहर निकाला, मैच फिनिश किया, फिर वो अपने पिताजी के अंतिम संस्कार विधि में पहुंचे। तो दोस्तों ये कहते हैं वर्थ एथिक्स, यानी कि इन्हीं वजह से आज विराट कोहली इस जगह पर पहुंचे हैं। यानी कि हम जो छोटे-छोटे बहाने बनाते हैं ये तो कुछ भी नहीं होते हैं, लेकिन जब हमारे काम में हमारा वर्थ एथिक आ जाता है तब हमारे लिए वो ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। तब हम बड़े से बड़ा गोल, बड़े से बड़ा हमारा सपना उसको अचीव कर सकते हैं। ऐसे तो काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स यहाँ पे आपको, आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि हम कैसे अपना टाइम मैनेज करें। लेकिन टाइम मैनेजमेंट में सबसे पहले हमें ये चीज़ देखनी है कि हमारा एक एक मिनट कितना कीमती है, यानी कि हम अभी जो टाइम वेस्ट कर रहे हैं उसको यदि हम हमारे लाइफ के साथ कैलकुलेट करें तो हमें पता चल जाएगा कि हमारे पास कितना टाइम है और हम कितना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। <coughs> मान लीजिए कि हमारी एवरेज आयु, यानी कि हमारी उम्र जो एवरेज है वो है 75 इयर्स, और फिलहाल अभी एवरेज हम गिन रहे हैं कि 25 वर्ष हमारे इसमें से चले गए, यानी कि 25 वर्ष हमने बिता दिए, यानी कि जो चला गया है वो तो हम गिनेंगे ही नहीं। अब हमारी एवरेज स्लीप जो हमें पता है कि एवरी डे हमें 8 घंटे सोना है, तो 8 घंटे को हम इससे कैलकुलेट करेंगे तो तकरीबन 70 ईयर यानी कि 17 साल हमारे सिर्फ सोने में जाते हैं, यानी कि जाएंगे। उसके बाद में यदि बात करें तो हमारी हॉलीडेज़ यानी कि नेशनल हॉलीडेज़, सैटरडे संडे, यानी कि जितने भी ये दिन हैं उन सबको हम यदि कैलकुलेट करें, यानी कि कैलकुलेट क्यों करते हैं, यानी कि वो भी 18 साल, यानी कि 17-18 साल जितने होते हैं, यानी कि हम सैटरडे संडे को तो कुछ काम करते ही नहीं, हॉलीडे में भी कुछ काम करते नहीं, यानी कि जब काम ही नहीं करते हैं, कुछ करते ही नहीं है, तो ये हमारा टाइम पूरा का पूरा वेस्ट जाता है, यानी कि वो भी हम उसमें से निकाल देंगे। उसके बाद आता है हम हमारा रेगुलर रूटीन जो होता है, खाना पीना होता है, रेडी होना होता है, लंच होता है, डिनर होता है, ये सब कुछ होता है, ब्रेकफास्ट होता है, तो ये सब के पीछे एवरीडे दो घंटे यानी कि चार साल हम इसके पीछे गंवाते हैं। उसके बाद में हम हमारा ट्रैवलिंग यानी कि हम जॉब के लिए या स्टडी के लिए या किसी भी चीज़ के लिए हम ट्रैवलिंग करते हैं यहाँ से वहाँ, ट्रैवलिंग के पीछे हमारा हर रोज़ का एक घंटा हमारा जाता है। ये सारी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ वो कंपलसरी यानी कि वो हम करते ही हैं, तो उसके पीछे भी हमारा हर रोज़ का एक घंटा यानी कि दो साल, यानी कि इस सब को हम मिलाते हैं तो तकरीबन अड़तीस साल, थर्टी एट साल हमारे इसमें वेस्ट हो जाते हैं। यानी कि अभी तो इसमें हमने मोबाइल, टीवी ये तो सब गिना ही नहीं है, यानी कि थर्टी एट साल फिफ्टी में से यदि निकल जाते हैं तो बचते हैं सिर्फ बारह साल। समझ लीजिए कि सिर्फ हमारे बारह साल है, इसी में से हमें हमारा गोल अचीव करना है, हमारे ड्रीम अचीव करने हैं, या जो कुछ भी हम करना चाहते हैं हम उसी में से कर सकते हैं। अब आपको देखना है, अब ये टाइम को आप वेस्ट करना चाहते हैं या इन्वेस्ट करना चाहते हैं। अब आपको देखना है आप कहाँ से इसमें से टाइम निकाल पाते हैं। यदि आप सही तरीके से यदि कुछ आप कैलकुलेट करके कुछ करते हैं तो आपके पास सिर्फ इतने ही साल है। यदि आप ये पूरा का पूरा जो 75 इयर्स का आप जो एवरेज है उसको आप पार करते हो तो, यानी कि हमारे पास जो टाइम है वो बहुत ही कम है और सबके पास ऐसे ही सिचुएशन है। तो हमें क्या करना है, हमारी आदत चेंज करनी है और टाइम को बचा बचा के बचा बचा के हमको एक टाइम मैनेजमेंट में आके हमें अपना गोल अचीव करना है। तो हमारे गोल हम कैसे अचीव कर सकते हैं, हम अपने टाइम कैसे मैनेज कर सकते हैं? तो हमारे टाइम को हमें मैनेज करने के लिए उसको डे बाय डे उसको डिवाइड करना पड़ेगा। हम 24 आवर्स को डिवाइड करना पड़ेगा, हमारे 24 आवर को हमें अनलॉक करना पड़ेगा, हमारे 24 आवर्स को हमें 48 आवर्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, 24 आवर्स को हमें उससे भी ज़्यादा 100 आवर्स, 24,000 आवर्स में उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। यानी कि हमारे ये 24 आवर्स है उसको हमें ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्ट करना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा उसको अनलॉक करके यूटिलाइज करना पड़ेगा। यदि हमें सक्सेसफुल होना, यदि हमें ज़्यादा बहुत कुछ करना है तो हमें सिर्फ ना सिर्फ 24 आवर्स में रह के यानी कि उसको अनलॉक करके बहुत सारे काम करने हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आते हैं, हम उसको अनलॉक कैसे कर पाते हैं। आप अकेले ही काम कर रहे हैं तो आपको अपना टाइम अनलॉक करना पड़ेगा। लेकिन टाइम अनलॉक करने से पहले सबसे पहले आपके पास जो 24 आवर्स है उसको आपको मैनेज करना पड़ेगा। जब आप अपना टाइम मैनेज करोगे तो ही आप दूसरों को टाइम मैनेज करा पाओगे। यानी कि जब आपके पास ही टाइम मैनेजमेंट नहीं है तो आप दूसरों को कैसे टाइम मैनेज करा पाओगे।
तो उसको अब टाइम मैनेज करना है तो टाइम मैनेजमेंट के लिए तो काफ़ी सारा बड़ा लेसन है, इसमें तीन चार दिन में लगा सकता हूँ, लेकिन जो भी इम्पोर्टेंस पॉइंट है वही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। यानी कि आपको डे बाय डे आपका डे बाय डे आपका शेड्यूल बनाना है, आप कितने बजे उठोगे, आप क्या क्या किस टाइम पे करोगे, इसके लिए सबसे इजी टूल्स आपके पास है तो वो है गूगल कैलेंडर। गूगल कैलेंडर को यदि आप मैनेज करते हो तो वो आपको रिमाइंडर भी देगा और आपको टाइम मैनेज करने में आपको हेल्प भी करेगा। लेकिन इसके लिए सबसे पहले आपको शेड्यूल बनाना पड़ेगा कि आप कितने बजे क्या करोगे, कैसे कैसे काम अपना करोगे, कौन सा काम कितने टाइम में आप डिवाइड करोगे। ये सब करना है तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आप अभी काम क्या करते हो, इसमें से कितना काम इम्पोर्टेंट है, कितना इम्पोर्टेंट नहीं है, ये सब कुछ। तो ये करने के लिए सबसे पहले आपको एक चार्ट बनाना पड़ेगा। इस चार्ट को आपको चार भाग में डिवाइड करना है, यानी कि चार भाग आप डिवाइड करोगे तो उसमें सबसे पहले एक आएगा कि ऐसा कौन सा काम आपका सबसे इम्पोर्टेंट है और अर्जेंट बेसिस पर है, यानी कि जो सबसे इम्पोर्टेंट है और जब सबसे अर्जेंट है उसको नंबर एक देना है। दूसरा आएगा जो सबसे इम्पोर्टेंट है लेकिन अभी अर्जेंट नहीं है, इम्पोर्टेंट है लेकिन अर्जेंट नहीं है। तीसरा ऐसा काम आएगा कि इम्पोर्टेंस लो इम्पोर्टेंस है लेकिन अर्जेंट है, यानी कि इम्पोर्टेंस तो है लेकिन थोड़ा लो है, इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं है। और चौथा आएगा जो इम्पोर्टेंस नहीं है और अर्जेंट भी नहीं है। यानी कि जब आप अपने काम को, आप जो भी काम करते हो उसको चार भाग में डिवाइड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आप अभी क्या करते हो, एक्चुअल में आपको क्या करना चाहिए। यानी कि जो सबसे इम्पोर्टेंट है, जो सबसे अर्जेंट है, उसी को आपको प्रायोरिटी देनी। यानी कि आपका जो काम है, आप जो करने वाले हैं, आपका जो गोल है, आप को जो सीखना है, उसके हिसाब से आपकी जो प्रायोरिटी है वो आपको डिसाइड करनी है। यानी कि आपको कुछ सीखना है तो आपकी प्रायोरिटी में आएगा कि वो आपके अर्जेंट बेसिस पे आना है। यानी कि आपको कहीं पे पहुंचना है, आप यानी कि आपने कहीं मीटिंग रखा है, आपका बिजनेस का मीटिंग है, आपकी पढ़ाई का शेड्यूल है, तो उसको आपको प्रायोरिटी में देना है। और यदि आप ऐसे छोटे-छोटे काम कर रहे हो जिसमें आपको कुछ नहीं, यानी कि मूवी देखना है या कुछ गप्पे मारना है, यानी कि ऐसा काम है जो काम करने से आपको कुछ भी लाभ नहीं होने वाला है, जो काम हम सबसे ज़्यादा करते हैं तो उस काम को हमें लो प्रायोरिटी, यानी कि जो करना ही नहीं है, यानी कि हमारे काम को हम चार भाग में डिवाइड करेंगे। अर्जेंट यानी कि do first, do next, do later, और चौथा है डोंट डू, यानी कि वो करना ही नहीं है।
यानी कि हम चार भाग में हमारे काम को डिवाइड करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि अब हमें करना क्या है। ये डिवाइड होने के बाद हमें अपना शेड्यूल बनाना है और ये शेड्यूल बनाने के बाद हमें अपने टाइम को मैनेज करना आसान हो जाएगा। जब ये, ये हम शेड्यूल बनाते हैं और काफ़ी सारे लोग जब हम कहते हैं तो शेड्यूल भी बना लेते हैं, एक दो दिन एक हफ्ता उस पर चलते हैं, लेकिन उसके बाद में वो शेड्यूल पूरा का पूरा डिस्टर्ब हो जाता है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि हम जब शेड्यूल बनाते हैं तब हम इतने मोटिवेशन से भर जाते हैं, तब हम शेड्यूल बनाते वक्त हमारा खुद का शेड्यूल उस पर हम फॉलो देखते नहीं है, हम ऑब्जर्व नहीं करते हैं कि हमें एक्चुअल में हमारे जो बायोग्राफी है, हम जिस तरह से जीते हैं, हम किस तरह के तरह से एडजस्ट करते हैं, यानी कि हमारा सुबह के उठने का टाइम क्या है, हम रात को कितने बजे तक काम कर सकते हैं, हमारा दोपहर का शेड्यूल क्या है, हमारे कब कहाँ पे मीटिंग है, हम सबको मैनेज नहीं करते हैं, हम और दूसरों का शेड्यूल सीधा का सीधा हमारा यहाँ पे कॉपी करते हैं। <laughs> यानी कि हम जब टाइम शेड्यूल बनाने हैं बनाते हैं तो भी हमें ये आ, देखना है कि हम अपने हिसाब से उसको टाइम को शेड्यूल करें। और जब हम एक बार शेड्यूल करते हैं तो उसको हमें एक वीक के लिए उसको ऑब्जर्व करना है, कहाँ कहाँ पे हम उसको चेंज करने के लायक है, तो दूसरे वीक हम उसको फिर से थोड़ा बहुत उसको मॉडिफाई करके उसको हम आगे चला सकते हैं। लेकिन जब ये हम कंटिन्यूटी एक महीने या दो महीने तक करेंगे तो वो चीज़ हमारी आदत बन जाएगी, और जब आदत बनते बनते जब आदत बन जाएगी तो हम टाइम शेड्यूल के बिना कहीं चलेंगे नहीं। और जब हम टाइम में ही चलेंगे तो हमारा काम आसानी से आगे बढ़ जाएगा। इसको मैनेज करने की बात आती है तो अक्सर जितने भी मेरे सेशन होते हैं उसमें मैं एक एग्जाम्पल मैं ज़रूर देता हूँ, और है हमारे वीडियो गेम्स का। काफ़ी सारे लोग वीडियो गेम्स खेलते हैं, स्टूडेंट हो या बड़े हो, हर लोग वीडियो गेम में जुड़े हुए और वो खेलते हैं, उनको पसंद है। मैं भी पहले खेलता था, लेकिन उसको मैंने एक काफ़ी तरह से उसको ऑब्जर्व किया, फिर उसको मैंने उसको अपनी लाइफ में कैसे उसको अप्लाई किया वो मैं आप आज आपको बताने वाला हूँ। क्योंकि हमारी लाइफ और वीडियो गेम दोनों एक जैसे हैं उसके, क्योंकि हमारे लाइफ में भी एक गोल होता है जो शायद काफ़ी लोगों के पास होगा और काफ़ी लोगों के पास नहीं होगा। लेकिन यदि हम वीडियो गेम में देखें तो वीडियो गेम में हमारा एक गोल होता है, यानी कि जब भी हम किसी लेवल पे काम करते हैं तो हमारा गोल होता है कि हमें ये अचीव करना है। तो यही चीज़ हमारे लाइफ में होती है <laughs> कि लाइफ में भी हमारा एक गोल होना चाहिए जिसको हम अचीव करना चाहते हैं।
फिर वीडियो गेम में आता है कि उसमें भी लेवल बाय लेवल होता है कि हमने पहला लेवल क्रॉस किया तो उसके बाद दूसरा लेवल आता है, तीसरा आता है, चौथा आता है, पांचवा आता है। इस तरह से लेवल हमें पार करके करके उसमें आगे बढ़ते हैं। हमारे लाइफ में भी ऐसा आता है कि स्टेप बाय स्टेप हमारे लेवल्स आते हैं। यानी कि आप स्टूडेंट हो तो आपने भी देखा होगा, आपने पहला पास किया, पांचवा धोरण पास किया, छठा, आठवां, दसवां, बारहवां, यानी कि आपने इस तरह से उसको पार करते करते अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। यानी कि दोनों में सेम चीज़ है, हर एक में आपको अपने level step by step, step by step उसमें आगे बढ़ना है। तीसरी चीज़ आती है कि जिस तरह से मोबाइल में यानी कि गेम में आप एक लेवल पार करते हो, दूसरा लेवल उससे थोड़ा हार्ड आता है, उससे आगे बढ़ते हो तो थोड़ा हार्ड आता है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो लेवल हार्ड होता है, यानी कि एक चैलेंज उसमें बड़ा आता है। तो हमारे लाइफ में भी ऐसा होता है, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं, जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, जैसे जैसे हम हमारे गोल डिसाइड करते हैं, तो हमारी लाइफ में चैलेंज जो होते हैं वो बढ़ते हैं, यानी कि हमें <coughs> हमारे चैलेंज बढ़ते जाते हैं, तो उसको भी हमें गेम की तरह ही देखना है। लेकिन जब हम गेम में हमारी चैलेंज जो आती है और लाइफ में हमारी चैलेंज आती है, तो अक्सर ये देखा जाता है, तो लाइफ में भी, मोबाइल में भी हम जब हमारे गेम के चैलेंज आते हैं तो एक ही बार में हम उसको पार नहीं कर पाते। यानी कि कभी-कभी ऐसा होता है, आपने ऑब्जर्व किया होगा तो आपने पहली बार खेला होगा तो आपने वो पार नहीं किया होगा, आप फेल हो गए। दूसरी बार आपने खेला, फेल हो गए। तीसरी बार खेला, आप फेल हो गए। चौथी बार खेला, आप फेल हो गए। यानी कि इतनी बार खेलने के बाद भी आप उस गेम में डटे रहे और उस लेवल को आपने पार किया। ऐसे काफ़ी सारे लेवल्स में आप डटे रहे, डटे रहे, डटे रहे और उसको आपने आगे जाके उसको पार किया। तो सेम चीज़ हमारी लाइफ में होती है। आप लाइफ में फेल होते हैं, आप अपने गोल अचीव करने में फेल होते हैं, आप सक्सेस अचीव करने में फेल होते हैं, आप अपने टारगेट में फेल होते हैं, तो वहाँ से हम गेम की तरह रिबाउंड यानी कि बाउंस नहीं कर पाते, बाउंस बैक नहीं कर पाते हैं। तो इसी वजह यहाँ से थोड़ा सा थोड़ा सा एक डिफर आ जाता है। यदि हम ये डिसाइड कर ले कि जिस तरह से हम गेम में अपना डेडिकेशन दिखाते हैं, अपने आप को एनर्जेटिक रहते हैं, उसी तरह हम लाइफ में भी अपने आप को एनर्जेटिक रखें, तो हम गेम की तरह इजीली अपने लाइफ की जितने भी गोल है उसको अचीव कर सकते हैं। दूसरी एक चीज़ इम्पोर्टेंस दोनों में है कि गेम के अंदर एक टाइम लिमिट होती है कि आपको ये लेवल इतने टाइम में आपको पार करना होता है, इतने समय में आपको पार करना होता है। इसी तरह से लाइफ में भी ऐसा है कि हमारे पास भी लाइफ का एक गोल है और उसके लिए हमें इतने टाइम में पार करना होता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमारे लाइफ के अंदर जो टाइम का ड्यूरेशन कितना होना चाहिए, कितना होता है, वो हमको पता नहीं है। जो हमको पता नहीं है तो वही हमको एक हमारी ओर से उसको टाइम लिमिटेशन रखनी है, क्या कि हमें इतने टाइम में इसको पार करना होता है।
और दोनों में सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है, यानी कि गेम में कोई भी लेवल हम अचीव करते हैं, यानी कि उसमें हमारा जो गोल होता है गेम के अंदर, उसको जब हम अचीव करने करते हैं तो हम बहुत खुश होते हैं कि यानी कि हमने ये अचीव कर लिया। तो उसी तरह से लाइफ में भी हम जितने भी हमने अचीवमेंट किए हैं, आपने भी जितने अचीवमेंट किए हैं, तो उस अचीवमेंट को याद कीजिए कि जब आपने वो अचीव किया था तो आप कितने खुश हुए थे। तो आपकी लाइफ को, आपकी लाइफ के गोल को, आपकी लाइफ के ड्रीम को एक गेम बना दीजिए, एक टाइम बाउंड बना दीजिए, टाइम की बाउंड्री बना दीजिए और सब चैलेंज को पार करते हुए आपको उसके पार जाना है। उससे भी आगे हम बात करने वाले हैं टाइम के बारे में और इससे आगे हम कैसे बढ़ सकते हैं, लेकिन उसके लिए हम मिलेंगे कल। कल मिलेंगे हम इसी टाइम पे। तब तक घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और अपने क्वेश्चंस ज़रूर भेजिएगा, अपने कमेंट ज़रूर भेजिएगा। और अब तक के हमारे सेशन देखने के लिए, हमसे जुड़े रहने के लिए आप सबका धन्यवाद।